Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल edupur में। तो दोस्तों आज की वीडियो b.a. फ़र्स्ट ईयर के firstsemester के शिक्षाशास्त्र सब्जेक्ट से रिलेटेड है। तो ये पेपर वन के Chapter 4 की वीडियो, Chapter 3 की वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है। अगर आपने नहीं देखी है तो आप चैनल पे विजिट करके वीडियो देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है शिक्षा क्या है, शिक्षा के उद्देश्य क्या हैं, शिक्षा के कार्य कौन-कौन से हैं। तो आज हम इन तीनों वीडियोस के बारे में बात करेंगे। वीडियो को एकदम लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो क्लास में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए जो इस चैप्टर से रिलेटेड एग्जाम में आए हुए हैं हर साल लाजमी तौर से। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पे B M A B Ed से रिलेटेड टॉपिक्स की वीडियो डाली जाती है। तो अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। शिक्षा का शाब्दिक अर्थ के बारे में बात करते हैं। शिक्षा शब्द के लिए अंग्रेजी में एजुकेशन का प्रयोग किया जाता है। एजुकेशन शब्द लैटिन भाषा के तीन शब्दों एजुकेटम, एजुकेयर और एजुसेयर से मिलकर बना है, जिसका क्रमशः अर्थ है शिक्षित करना, आगे बढ़ाना और बाहर निकालना। इस प्रकार शिक्षा का शाब्दिक अर्थ हुआ बालक में उपस्थित आंतरिक गुणों तथा शक्तियों को बाहर निकालना और उनका विकास करना। तो बेसिकली शिक्षा का कार्य क्या होता है, जो हमारे अंतर्निहित शक्तियाँ होती हैं, जो हमें जन्मजात मिलती हैं, अपने गॉड गिफ्टेड होती हैं, यानी गॉड से मिलती हैं, तो शिक्षा उन शक्तियों को, उन हमारे उन काबिलियत को, हमारे पैशन को, हमारे टैलेंट को बाहर निकालती है और सही राह दिखाती है। तो बेसिकली शिक्षा का कार्य है, शिक्षा का अर्थ है व्यक्ति के अंदर या बालक के अंतर्गत उपस्थित सभी गुणों और शक्तियों को बाहर निकालना और उनका विकास करना। आ, शिक्षा का संकुचित अर्थ के बारे में यदि बात करें तो संकुचित अर्थ में शिक्षा का तात्पर्य उस शिक्षा से जो बालकों को विद्यालय में प्रदान की जाती है। दूसरे शब्दों में जब बालक को पूर्व निश्चित योजना द्वारा वयस्क वर्ग में निश्चित काल तथा निश्चित पद्धतियों द्वारा निश्चित प्रकार को ज्ञान प्रदान किया जाता है तो उसे संकुचित शिक्षा कहते हैं। यानी संकुचित का मतलब क्या होता है, बहुत छोटे तौर पर, ठीक है। तो अगर छोटे तौर पर शिक्षा की बात करें तो हमारे जो विद्यालय होते हैं वहाँ पर एक टाइम टेबल सेट होता है, विषय सूची होती है, आ, हर सब्जेक्ट के लिए एक एक पीरियड लगता है, एक घंटे का, डेढ़ घंटे का, और उस टाइम पीरियड में ही आपको क्लासेस दी जाती हैं। तो ये क्या है, ये संकुचित शिक्षा का प्रारूप है जो विद्यालय में एक निश्चित समय अवधि के लिए, निश्चित विषय वस्तु के लिए प्रदान की जाती है, तो उसे संकुचित शिक्षा कहा जाता है। यदि व्यापक शिक्षा की बात करें तो व्यापक अर्थ में शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जिससे मनुष्य जीवन भर शिक्षा ग्रहण करता है। यानी संकुचित अर्थ में तो जो हमें विद्यालय में ज्ञान प्राप्त हो रहा है, यानी जो किताबी ज्ञान प्राप्त हो रहा है वो संकुचित है, वो किताबी है। लेकिन जो व्यापक अर्थ में शिक्षा मतलब प्राप्त होती है हमें, यानी जब हम किसी के साथ मिल रहे हैं, जुल रहे हैं, रह रहे हैं, घूम रहे हैं, किसी से कुछ अच्छी बात सीख रहे हैं, तो ये व्यापक शिक्षा क्या है, जीवन पर्यंत चलती रहती है। यानी हम जीवन के प्रत्येक क्षण में कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं और ये प्रक्रिया जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती रहती है, तो इसे शिक्षा का व्यापक अर्थ कहा जाता है।
अब बात करते हैं विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषा के बारे में। तो शिक्षा का अर्थ सुकरात के अनुसार शिक्षा का अर्थ संसार के उन सम्मान विचारों को प्रकाश में लाना है जो प्रत्येक मनुष्य के मन में विद्यमान होते हैं। यानी सुकरात कह रहे हैं कि शिक्षा का कार्य क्या है, मनुष्य के मन में जो विद्यमान जितनी भी चीज़ें हैं ना उनको प्रकाश में लाना, यानी उनको लाइटन करना, उनको, उन पर प्रकाश डालना, उनको उजागर करना शिक्षा का कार्य है या फिर अर्थ है। प्लेटो कहते हैं कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय उस प्रशिक्षण से जो अच्छी आदतों द्वारा बच्चों में सद्गुणों का विकास करती है। यानी प्लेटो कह रहे हैं कि आ, शिक्षा एक ऐसा ट्रेनिंग है जो बच्चों के अंतर्गत अच्छी आदतों का निर्माण करती है। अरस्तु के अरस्तु के अनुसार यदि बात करें तो शिक्षा का अर्थ है स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण। यानी अरस्तु के इस परिभाषा से हम ये कह सकते हैं कि अरस्तु कह रहे हैं कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण, यदि अगर आप अच्छे हैं और आपके विचार भी अच्छे हैं तो वो क्या कहलाएगा कि आप शिक्षित हैं। रूसो के अनुसार वास्तविक शिक्षा वह है जो व्यक्ति के अंदर से प्रस्फुटित होती है या व्यक्ति के अंतर्निहित शक्तियों की अभिव्यक्ति। यानी रूसो के अनुसार जो हमारे अंतर्निहित शक्तियां हैं वो जब फूट कर बाहर निकलती हैं वे सभी कुछ शिक्षा है। पेस्टालॉजी के अनुसार शिक्षा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का स्वाभाविक समन्वित तथा प्रगतिशील विकास है। यानी पेस्टालॉजी के अनुसार ये एक हमारी जो स्वाभाविक समन्वित शक्तियाँ होती हैं इनका प्रोग्रेसिव डेवलपमेंट है। विवेकानंद के अनुसार मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा। यानी विवेकानंद जी कह रहे हैं कि जो हमारे अंतर्गत जो पूर्णता है, जो शक्तियाँ हैं, उनको अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। महात्मा गांधी जी के अनुसार शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मन एवं आत्मा के सर्वोत्तम गुणों के विकास यानी सर्वांगीण विकास करना। यानी महात्मा गांधी जी कह रहे हैं कि मनुष्य के शरीर, उसकी मन, उसकी आत्मा का शुद्धिकरण करना, उसका सर्वोत्तम विकास करना, ये क्या है, शिक्षा है। तो इन सभी परिभाषाओं से जो पेस्टालॉजी की परिभाषा है ये सबसे ज़्यादा उपयुक्त और स्वीकार परिभाषा है। यानी ये जो परिभाषा है कि शिक्षा मनुष्य की जन्मजात शक्ति का स्वाभाविक समन्वित तथा प्रगतिशील विकास है, तो ये सबसे ज़्यादा उपयुक्त और स्वीकार परिभाषा है, क्योंकि शिक्षा का वास्तविक कार्य मनुष्य की जन्मजात शक्तियों को अभिव्यक्त और उनका विकास करना ही है। और शिक्षा के द्वारा ये पता चलता है कि मनुष्य वास्तविक विचार की क्षमताएं क्या है, क्या नहीं है। अब बात करते हैं शिक्षा के उद्देश्य के बारे में। तो शिक्षा के उद्देश्य को निम्नलिखित चार वर्गों में बांटा जाता है। पहला विशिष्ट उद्देश्य, दूसरा सार्वभौमिक उद्देश्य, तीसरा वैयक्तिक उद्देश्य और चौथा सामाजिक उद्देश्य। तो उद्देश्य क्या होता है? एक पूर्व पूर्व निर्धारित लक्ष्य है जो किसी काम को करने से पहले संचालित किया जाता है या फिर किसी व्यवहार को करने के लिए प्रेरित करता है। तो यदि लक्ष्य निश्चित और स्पष्ट होता है तो व्यक्ति किसी भी क्रिया को उस समय तक मतलब कि एनर्जेटिक होकर कर लेता है और उसे पूरा भी कर लेता है। तो इस लक्ष्य के प्राप्त करने को ही हम उद्देश्य कहेंगे। बिना उद्देश्य के व्यक्ति जीवन के किसी भी क्षेत्र में सफल नहीं हो सकता। तो इसी प्रकार शिक्षा के क्षेत्र में भी यही बात है कि इसका एकमात्र कारण ये है कि प्रकृति बालक तथा प्रगतिशील एवं विकसित समाज की आवश्यकता और आदर्शों के बीच एक गहरी खाई बन चुकी है। तो इस खाई को पाटने के लिए शिक्षा एक ऐसा साधन है जो किसी उद्देश्य के अनुसार समाज की बदलती हुई आवश्यकताओं तथा आदर्शों को अपनी दृष्टि में रखते हुए बालक की मूल प्रवृत्ति का विकास और उसका डेवलपमेंट प्रगतिशील पथ पर कर सकें। तो यदि विशिष्ट शिक्षा की बात करें तो विशिष्ट उद्देश्यों को असामान्य उद्देश्यों की संज्ञा दी जाती है। उन इन उद्देश्यों का क्षेत्र और प्रकृति सीमित होती है। इनका निर्माण किसी विशेष परिस्थितियों को मतलब विशेष कारण को ध्यान में रखकर किया जाता है। ये प्र, मतलब प्राय लचीले भी होते हैं और अनुकूलन योग्य होते हैं और परिवर्तनशील होते हैं, इन्हें बदला जा भी सकता है ऐसे उद्देश्यों को। नेक्स्ट है सार्वभौमिक उद्देश्य यानी यूनिवर्सल एम। तो सार्वभौमिक उद्देश्य मानव जाति पर सामान्य रूप से लागू होते हैं, यानी सभी पर इक्वालिटी से होते हैं। विशिष्ट उद्देश्य क्या होता है? विशिष्ट लोगों के लिए होता है। सार्वभौमिक उद्देश्य सभी लोगों पर समान रूप से लागू होते हैं। उन इन उद्देश्यों के तौर पर व्यक्ति में समान गुणों का विकास करना होता है। ये उद्देश्य किसी विशेष स्थान या देश तक सीमित न होकर पूरी मानव जाति के लिए होते हैं और इन्हें सनातन और निश्चित रूप से अपरिवर्तनशील होते हुए इन्हें निभाना पड़ता है। नेक्स्ट है व्यक्ति उद्देश्य। तो आ, यानी इंडिविजुअल है तो व्यक्तिवादी समाज की अपेक्षा व्यक्ति को महत्व देते हैं इसमें, और शिक्षा का व्यक्तिगत उद्देश्य व्यक्ति की व्यक्तिगत जो आवश्यकताएं होती है, जो शक्ति होती है, उनका विकास करना होता है। नेक्स्ट है सामाजिक उद्देश्य यानी सोशल एम। समाजवादी व्यक्ति जो समाजवादी हैं वो व्यक्ति की अपेक्षा समाज को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं। तो वो उनके अनुसार शिक्षा के सामाजिक उद्देश्य पर ज़्यादा बल देना चाहिए और व्यक्ति को अपनी व्यक्तित्व का विकास करना समाज की आवश्यकता और आदर्शों को मतलब ध्यान में रखते हुए करना चाहिए। इसके अतिरिक्त शिक्षा के अन्य उद्देश्य भी हैं, जैसे जीविकोपार्जन का उद्देश्य, ज्ञान अर्जन का उद्देश्य, चरित्र निर्माण का उद्देश्य, नागरिकता के प्रशिक्षण का उद्देश्य, राष्ट्रीयता राष्ट्रीयता के लिए शिक्षा का उद्देश्य, भावात्मक एकता के लिए शिक्षा और अंतर्राष्ट्रीय अवबोध के लिए शिक्षा। तो ये सभी आपके सिलेबस में भी हैं। यदि जीविकोपार्जन के उद्देश्य के लिए बात करें तो देखो, जीविका उपार्जन से हमारा तात्पर्य ये है कि वो शिक्षा जो व्यक्ति को उसके जीविका उपार्जन करने के लिए बेहतर जॉब दिलाए या उसका उपार्जन का उद्देश्य से ये अभिप्राय है कि व्यक्ति को शिक्षा के द्वारा इतना समर्थ बनाया जाए कि वो अपनी भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके और अपने जीवन का निर्वाह भी स्वयं कर सके। और इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि बालक को जिस भी व्यवसाय के लिए प्रशिक्षित किया जाए, बालक उसके योग्य हो या फिर नहीं हो, मतलब कोई भी व्यवसाय हो उसके इंटरेस्ट के अनुसार होना चाहिए। तो वास्तव में बालक की योग्यता, रुचि, क्षमता और वृत्तियों को ध्यान में रखकर ही उसे व्यावसायिक शिक्षा दी जानी चाहिए। तो जो जीविकोपार्जन के लिए शिक्षा प्रदान की जाती है उसे जीविकोपार्जन का उद्देश्य कहा जाता है। नेक्स्ट है ज्ञानार्जन का उद्देश्य। तो साधारणतः इस उद्देश्य का यह अर्थ है कि शिक्षा इस लक्ष्य से दी जाए कि उसके ज्ञान में वृद्धि हो, ज्ञान चाहे भौतिक हो क्षेत्र से संबंधित हो चाहे आध्यात्मिक क्षेत्र से संबंधित हो, और इसके फलस्वरूप व्यक्ति की समस्त मानसिक शक्तियों एवं क्रियाओं का भी विकास होना चाहिए। नेक्स्ट है चरित्र निर्माण का उद्देश्य। तो चरित्रवान व्यक्ति अपने जीवन में जो भी कार्य करता है वो उसके आदर्शों और सिद्धांत के अनुरूप होता है। ये आदर्श और सिद्धांत नैतिक भी हो सकते हैं और अनैतिक भी। तो चरित्र निर्माण के लिए ये ज़रूरी है कि ऐसी शिक्षा दी जाए कि बालक को मतलब कि एक अच्छा और सामाजिक प्राणी बनाया जा सके। नेक्स्ट है नागरिकता का प्रशिक्षण का उद्देश्य। तो नागरिकता के लिए अनेक बौद्धिक, नैतिक और सामाजिक गुणों की आवश्यकता होती है। इस दृष्टि से इस उद्देश्य के अनुसार शिक्षा की व्यवस्था इस प्रकार से होनी चाहिए कि प्रत्येक बालक में वे सभी गुण आ जाएं जो उसकी रुचि, योग्यता और क्षमता के अनुसार भी हो सके और वो एक सिटीजनशिप यानी समाज में रहने योग्य व्यवहार भी करे और उस तरह से लोगों के साथ रहे भी। नेक्स्ट है राष्ट्रीयता के लिए शिक्षा। एक ऐसा भाव या शक्ति है जो व्यक्ति को अपने व्यक्तिगत हितों को त्याग कर राष्ट्र कल्याण के लिए प्रेरित करती है। राष्ट्रीयता का अर्थ राज्य के प्रति अपार भक्ति नहीं, बल्कि इसका अभिप्राय राज्य तथा उसके धर्म, भाषा, इतिहास, संस्कृति से भी पूर्ण श्रद्धा और प्यार करना राष्ट्रीयता कहलाता है। तो ऐसी शिक्षा जो अपने देश से प्रेम करना की मतलब प्रेम करने की अनुभूति पैदा करे, सिखाए, तो वो राष्ट्रीयता के लिए शिक्षा का उद्देश्य कहलाते हैं। नेक्स्ट है भावात्मक एकता के लिए शिक्षा। तो भावात्मक एकता का अर्थ उस भावना के विकास से जो राष्ट्र को विभिन्न जातियों, धर्मों और समूहों के लोगों के आपसी भेदभावों को मिटाकर मतलब सबको संवेगात्मक रूप से मिलजुल कर एकता के सूत्र में बांधते हुए करती है। ऐसी भावात्मक चेतना का मतलब विकसित हो जाने से राष्ट्र में प्रत्येक व्यक्ति अपने पारस्परिक भेदभाव को मिटाकर सबके साथ मिलजुल कर रहता है और देश भी अच्छे से सुचारू रूप से संचालित होता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय अवबोध के लिए शिक्षा। तो अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव विश्व मैत्री और विश्व बंधुत्व की महान भावनाओं पर आधारित होता है। मानव मात्र का कल्याण हो, प्राणी मात्र पर समान दृष्टि से रहे, विश्व भर में राष्ट्रों की पारस्परिक मित्रता बनी रहे, सब में भाईचारा का व्यवहार रहे, तो समस्त जो वसु मतलब समस्त वसुधा कुटुम्बकम के जो प्रतीत हैं वो भी डेवलप हो सके। तो अंतर्राष्ट्रीय अवबोध के लिए शिक्षा का यही उद्देश्य भी है। अब बात करते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है, शिक्षा से आप क्या समझते हैं, शिक्षा का संकुचित अर्थ बताइए अथवा करके शिक्षा का शाब्दिक अर्थ बताइए। तो देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन 2006 और 9 में आया हुआ है। अथवा करके व्यापक शिक्षा व संकुचित शिक्षा में अंतर स्पष्ट कीजिए, 2010 में आया हुआ है। अथवा करके शिक्षा का संकुचित अर्थ बताइए, तो ये 2008 में आया हुआ है। नेक्स्ट है शिक्षा का व्यापक अर्थ बताइए, तो ये 2004, 5, 8, 11, 12, 13 में आया हुआ है। तो है ना ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट।
तो अपने माइंड में ज़रूर रखिएगा, क्योंकि हम शिक्षा शास्त्र पढ़ रहे हैं तो शिक्षा से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आने ही आने हैं, लाजमी तौर से आने हैं। एक क्वेश्चन क्या दो क्वेश्चन आएंगे अथवा करके आएंगे, जिनमें से किन्हीं एक को आपको करना होगा। और ये क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा कि आप शिक्षा से क्या समझते हैं, शिक्षा के संकुचित और व्यापक अर्थ को बताइए तथा परिभाषा लिखिए, तो आपको करना पड़ेगा। तो मेक श्योर आप इन क्वेश्चंस को अपने नोटबुक में लिखिए और नोट्स ज़रूर तैयार करिए, एग्जाम के लिए इसे प्रिपेयर करिए। नेक्स्ट है शिक्षा की परिभाषा लिखिए, उसकी आपकी राय में सर्वाधिक उपयुक्त परिभाषा कौन सी है अथवा करके कतिपय भारतीय एवं पाश्चात्य शिक्षा शास्त्रियों के मंतानुसार शिक्षा का अर्थ स्पष्ट कीजिए, शिक्षा की कोई दो परिभाषा लिखिए। तो देखिए ये तीनों क्वेश्चन परिभाषा से रिलेटेड है। ये लास्ट वाला क्वेश्चन 2002 और 7 में आया हुआ है। तो आप इंट्रोडक्शन लिखिएगा शिक्षा का, शिक्षा की परिभाषा लिखिएगा, आपकी राय में कौन सी परिभाषा अच्छी है, चार पांच परिभाषा लिख के आप किसी एक, जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया कि पेस्ट्रोलॉजी की परिभाषा मुझे सबसे ज़्यादा मतलब कि अच्छी लगी, तो इसी तरह आप भी एंड में बताइएगा कि आपको किसकी परिभाषा अट्रैक्टिव लगी और क्यों लगी। इस तरह से वैसे ये क्वेश्चंस शॉर्ट में बनेंगे तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। तो दोस्तों आशा करती हूँ ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल रहे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा, जिससे आपको मेरी अन्य वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी मिलते रहे। दोस्तों हमारी वीडियो रोज़ शाम छः बजे अपलोड हो जाती है, तो याद से देख लिया कीजिए और लाइक कर दिया कीजिए। चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए। Bye bye.